नमस्ते आज हम बनाएंगे गोवी का पराठा जो बहुत ही आसानी से बनता है और बहुत ही स्वादिश लगता है खाने में देखे पराठे कितने सौफ्ट बने हैं और इसके जो अंदर की फिलिंग होती है वो भी बहुत ही अच्छी लगती है देखने में बिलकुल अच्छे से बनी हुई है और अभी गोवी का सीजन है तो स्वाद भी बहुत बढ़ जाता है स्वागत है आपका मेरे चानल पैलेंसिंग लाइफ में तो मैं गोवी के पराठे के लिए सबसे पहले मैंने गोवी ले लिया है और यह मैंने फ्रेश गोवी लिया है इसे आप अच्छे स साफ करके इसे पीसस में कट कर लीजे जिस भी तरीके से आपको कट करना है और इसे मैं चॉपर में अच्छे से चॉप कर लूँगी अच्छे से फाइनली आप इसे चाहे तो ग्रेट भी कर सकते हैं या आप इसमें हलका सा इसे चर्ण कर दीजे यह अच्छे से इसका टेक् तो यह बाना है When I ambs याज भी दो इसे में डाल रही हूँ और इसे भी मैं उसी तरीके से कड़ लूँगी आप चाहे तो से कर सकते हैं लेकिन वह जुँद रह जाते न तो हमें पराथे बनाने में उसे प्रप्राप्लम आएगी इसलिए मैं इसमें ही इसे कट कर लिया है और आज वाइन का लिया है मैं अज वाइन और कलॉंजी लिया मैं उसमें टाल दूकर आज वाइन चे पराठे काशो होता है रशेल छोय निखर करा नहीं है पराठा बहुत ही सॉफ्ट रहता और बहुत टाइम तक वो सस्टेन करता है उसी तरीके से सॉफ्टनेस के साथ वो देखिए हमारा आठा बिल्कुल रेडी हो गया है बस इसी तरीके का हमें बहुत टाइट नहीं चाहिए ऐसा ही हमें चाहिए और यह मैंने कड़ाई गली है और इसमी तरह कर ली तर्षर गर्म कर ली है और इसमें और बी चाहिए और जेरा कट रही है यह जो भी कि यूद्याय करना यह मैंने इसमें जीरा पाउडर डाला है और यह मेर कश्मीरी लाल मिर्श है यह मैं बस कलर के लिए इसमें अड़ कर रही हूं अगर आप नहीं डालना चाहते तो आप स्किप भी कर सकते हैं आप लूर टू मीडियम फ्लेम पर ही गोवी को फ्राइ कीजिएगा अच्छे से ज अब मैं इसमें हल्दी डाल रही हूं थोड़ा से चुटकी बहर बस मैं हल्दी डाला इसमें और इसे भी डाल करके हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे अभी थंडी के सीजन में गोवी का पराटे बहुत ही अच्छे लगते हैं खाने में आप बच्चों को टिफिन में दे सकते बच्छी है तो और आपको क्या देखना है वो आप जरूर कमेंट बॉक्स में लिखिए मैंने इसमें एक चम्म चाट मसाला डाला है टेस्ट के लिए और यह मैंने धनिया काटा है फ्रेश धनिया है यह उसे मैं डाल रही हूं इसमें अगर आपके पास धनिया हो तो आप ड अच्छी स्मेल आती है अब हम इसे बंद कर लेंगे और यह देखिए हमारे मिक्स्चर रेडी हो गया और जो हमने आटे का डो बनाया था ना उसके मैंने पीड़े बना लिए हाथ में थोड़ा से आटा सूखा ले लिए और इस तरीके से आप इसे किनारी से दबाते हुए और इस तरीके से आप इसमें गोवी की फिलिंग डाल दीजिए किनारे पर गोवी जो है वो लगनी नीश है यह नहीं तो आटे जो है न वो आपस में किनारे इसके चिपकेंगे नहीं और बीच से आप इसे प्रेस करते वे गोवी को और साइड वाले किनारे को आप आपस में इ इसे टाइम दे करके नमक में डालके गोवी को रखने की कोई आवश्यक्ता नहीं है यह इस तरीके से आसानी से बन जाता है बस इस तरीके से आप इसे गूल कर लीजे और पेड़े जैसा इसे कर लीजे यह देखिए रेडी हो गया है एक पेड़ा हमारा अब हम इसे बेल लें थोड़ा से डस्टिंग के लिए इसमें मैंने गेहूं काटा लिया है और इसे आप फल के हाथों से बेल लीजे आप बस इसी तरीके से हमें घुमा घुमा करके इसे बेल लेना है अच्छे से यह देखिए हमारा जो मसाला है वो उपर से कितने अच्छे से दिख रहा है रेडी हो गया है हमारा एक पराठा अब हम इसे तवे पर टाल देंगे हमारा पराठा देखिए मसाला कितने अच्छे से दिख रहा है इसके अंदर से मतल हमारी जो फीलिंग यह बहुत इच्छी हुई है अब मैं इसे अपने तवे पर ढर दे रही हूं मैंने तवा गर्म हो में चिपक जाए आपस में आपस में किसे बच्पक जाए कि और और इसे कड़ लेना है आप इसे हमा हलके हाथों से प्रेस करते वे बेल लेंगे यह देखिए हमारा पराथा दूसरा भी बिल्कुल रेडी हो गया है बहुत ही आसानी से बन जाता और बिल्कुल भी इसमें से गोभी बाहर नहीं आती है देखिए हमने जो तवा पराथा डाला था वो अल्मोस रेडी हो गया, एक तरफ से सिग गया है अब हम इस पे तेल डालेंगे अब कोई भी तेल डाल सकते हैं रिफाइन अगर यूज़ करते हैं मैं सरसो तेल यूज़ करती हूँ, मैं वो डाल रही हूँ अच्छे से आ गया है, ब्राउन जैसे बस इस तरीके की हमें ब्राउन चित्तिस पे चाहिए ये देखिए कितना टेस्टी लग रहा है हमारा पराथा देखने है, बिल्कुल रेडी हो गया हमारा पराथा सर्फ करने के लिए, तो जरूर ट्राई कीज़ेगा मेरी इस गोवी के पराथे की रेसिपी को और बताईएगा कैसा लगा आपको, थैंक यू